सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि जनरल लू तियानले सेट पर अटैक करने आया था। टिंग फेंग ने उसके साथ फाइट की थी, पर वो उसे हरा नहीं पाया क्योंकि हेवनली रियल्म में था। उसने जुयांग पर भी अटैक किया, पर जुयांग ने अपनी एक फिंगर से ही उसके अटैक को रोक लिया था और कुछ ही अटैक में उसे मार डाला था। फिर जुयांग ने तियानजुन की जान के बदले उससे सभी तियानवु प्रांत के सभी ट्रेजर मांगे थे, जिसके लिए वो तैयार हो गया था। सुनयांग ने जुयांग को डीप सी ब्लू हार्ट के बारे में बताया था, जिससे जुयांग हैरान रह गया था। अब हम कई हजार साल पहले का सीन देखते हैं, जब जुयांग की एक डिसिपल हुआ करती थी जिसका नाम लियांशु था, जो उसके काफी क्लोज थी। वो कुछ भी करके अपने मास्टर जुयांग को प्रमोट करना चाहती थी, जिसके लिए वो हर एक खास ट्रेजर को ढूंढा करती थी। वो आज बॉडी लिक्विड को लेकर आई थी, जो एक फेरी ग्रेड का स्पिरिचुअल ट्रेजर था, पर उससे भी जुयांग की बॉडी पर कोई असर नहीं हुआ था। जुयांग लियांशु से कहता है कि ये ट्रेजर मेरे लिए बेकार है और कोई भी ट्रेजर मेरी लेवल को बढ़ाने में मदद नहीं कर सकता। लियांशु कहती है कि मास्टर, मैंने ईस्ट सी के एक ट्रेजर के बारे में सुना है जिसका नाम डीप सी ब्लू हार्ट है, इसीलिए मैं आपके लिए उसे लेने जाऊंगी। हो सकता है कि वो आपको हाई रियल्म में पहुंचा सके। ये कहकर वहां से जाने लगती है। जुयांग उसे रुकने को कहता है और बताता है कि deep sea blue heart soul को मजबूत करने का एक सीक्रेट ट्रेजर है, इसीलिए ये मेरे लिए किसी काम का नहीं होगा। पर लियांशु कहती है कि मैं कोशिश करना चाहती हूँ। जुयांग उसे समझाता है कि तुम्हें मेरे लिए इतना परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, वैसे भी इस समय डीमन हर जगह ट्रबल पैदा कर रहे हैं, जिस वजह से वो ईस्ट सी तुम्हारे वहाँ जाने के लिए सेफ नहीं होगा और मैं नहीं चाहता कि तुम अपने आप को खतरे में डालो। लियांशु उनकी बात समझ गई थी, पर वो कुछ भी करके अपने मास्टर को प्रमोट करना चाहती थी, इसीलिए वो रात को बिना बताए वहाँ से निकल जाती है। वो ईस्ट सी के उस इलाके में पहुंच गई थी जहाँ डीप सी ब्लू हार्ट था, पर वहाँ एक तेज रोशनी थी जिसके अंदर जाने की वजह से वो फिर कभी बाहर नहीं आ सकी। जुयांग को जब अगले दिन लियांशु का छोड़ा हुआ हेयर पिन और उसका लेटर मिला तो तुरंत उसे ढूंढने के लिए ईस्ट सी में आया, जहां डीप सी ब्लू हार्ट प्रकट हुआ था, पर उसे वहां लियांशु का कुछ पता नहीं चला और उसने हमेशा के लिए उसे खो दिया। और अब जुयांग के पास सिर्फ लियांशु का हेयर पिन ही बचा था। जुयांग इन बातों को याद करके सैड हो जाता है कि यूं से पूछती है क्या आपको क्या हुआ है। जुयांग कहता है कि क्या तुम मेरे साथ ईस्ट सी की ट्रिप पर चलोगी, क्योंकि हमें डीप सी ब्लू हार्ट को हासिल करना है। किंग यू इसके लिए तैयार हो जाती है और पूछती है कि अब वहाँ जाने के लिए कब निकलेंगे। जुयांग कहता है कि हमें अभी वहाँ जाने के लिए निकलना होगा। वो अपने स्पीड शिप से ईस्ट सी की तरफ निकल जाते हैं। जुयांग काफी परेशान था, इसीलिए किंग यू पूछती है कि जब से आपको उस डीप सी ब्लू हार्ट के बारे में पता चला है आप काफी उत्तेजित हो गए हो, क्या उस डीप सी ब्लू हार्ट में कुछ स्पेशल है? जुयांग उसे बताता है कि हजारों सालों पहले मेरी एक डिसिपल हुआ करती थी जिसका नाम लियांशु था, जिसकी डीप सी ब्लू हार्ट को ढूंढने की वजह से मौत हो गई थी और मुझे उसकी डेथ बॉडी भी नहीं मिली, पर अब डीप सी ब्लू हार्ट फिर से इस दुनिया में प्रकट हुआ है, इसीलिए मैं उसका इस्तेमाल लियांशु को रेस्पेक्ट देने के लिए करना चाहता हूँ। किंग कहती है कि मास्टर आपको सीनियर लियांशु की डेथ बॉडी नहीं मिली, इसका मतलब हो सकता है कि वो अभी भी जिंदा हो। जुयांग कहता है कि मैं भी उम्मीद करता हूँ कि ऐसा ही हो। वो दोनों एक आइलैंड पर आकर उतरते हैं जहाँ पर डॉग्स पर मौजूद लोग बातें कर रहे थे कि यहाँ अक्सर डाकू लूटपाट मचाते रहते हैं, पर फेरी सी सोल सेक्ट का ब्लू स्वॉर्ड ओरा काफी पावरफुल है जिससे डाकू भी काफी ज्यादा डरते हैं। जुयांग ब्लू स्वॉर्ड ओरा का नाम सुनकर वहीं रुक जाता है क्योंकि ब्लू स्वॉर्ड ओरा को उसकी डिसिपल लियांशु इस्तेमाल करती थी, जिससे उसे लगता है कि सी सोल सेक्ट के पास लियांशु से जुड़ी हुई कोई चीजें जरूर होगी, इसीलिए वो किंग से कहता है कि हम सबसे पहले सी सोल सेक्ट पर जाएंगे। वो कुछ ही समय में सी सोल सेक्ट के पास पहुंच जाते हैं। जो यांग को वहाँ एक एशियन ट्रेजर नजर आता है जो कोल्ड एंड डार्क था। वो कहता है कि इस पेड़ की जड़ें पिल मेकिंग के लिए काफी अच्छी होती है, पर उस ट्री में स्पिरिचुअल एनर्जी मौजूद थी जिससे वो पेड़ बात कर सकता था। वो कहता है कि अक्सर इंसान मुझे काफी ज्यादा परेशान करते हैं, मैं तुम दोनों को मुझे चोट पहुंचाने नहीं दूंगा। और वो अपने कुछ लीफ से जुयांग पर अटैक करता है। जुयांग अपने ओरा को वहां फैलाता है जिससे वो लीफ दूर हो जाती है। जुयांग कहता है कि इस पेड़ में अभी भी स्पिरिचुअल पावर बची हुई है, वास्तव में एक रेयर ट्रेजर है और वो अपने पाम पावर से उस पेड़ को जमीन से बाहर निकालने लगता है। पर तभी वहाँ सी सोल सेक्ट की डिसिपल जू मेंग याओ आ जाती है जो जुयांग से कहती है कि तुम हमारे सेक्ट के दस हजार साल पुराने पेड़ के साथ क्या कर रहे हो, और वो तेजी से जुयांग पर अटैक करती है, पर वो जुयांग के बैरियर को भी तोड़ नहीं पाती और दूर चली जाती है। जुयांग की पावर देखकर वो हैरान थी। वो कहती है कि इस Qi Refining रियल्म के पेटिशनर के पास एक पावरफुल शील्ड है, इसीलिए मुझे अपनी बेस्ट टेक्निक का इस्तेमाल करना होगा। और जुयांग पर अपनी अल्टीमेट टेक्निक से अटैक करती है, पर जुयांग उसके स्लैश को अपने हाथ से ही पकड़ लेता है और तोड़ देता है। यह देखकर जू मेंग याओ हैरान हो जाती है। जुयांग उसे कहता है कि तुमने अभी जिस टेक्निक का इस्तेमाल किया वो डियान ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक थी। यह सुनकर मेंग याओ और ज्यादा हैरान हो जाती है और कहती है कि तुम इस टेक्निक का नाम कैसे जानते हो? इस स्वॉर्ड टेक्निक का नाम हमारे सेट के इनसाइडर के अलावा और कोई नहीं जानता। जुयांग उसे इसका जवाब देने के लिए अपनी पावर से उसकी स्वॉर्ड को ले लेता है और उसे डियान ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक को एक्टिवेट करके दिखाता है, जिसे देखकर मेंग याओ भी हैरान हो जाती है क्योंकि उसने ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक की यूनिक स्वॉर्ड क्यूई को एक्टिवेट किया था और यह पावर मेंग याओ के मास्टर से भी काफी ज्यादा पावरफुल थी। जुयांग उसे उस स्वॉर्ड की पावर भी एक्टिवेट करके दिखाता है जिससे एक जायंट स्वॉर्ड क्रिएट हो जाती है जिससे तेज एनर्जी निकल रही थी। यह देखकर मेंग याओ और ज्यादा हैरान होती है और कहती है कि हमारे सेक्ट मास्टर भी ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक के इस स्टेज पर नहीं पहुंच पाए। जुयांग उस स्वॉर्ड को वापस से मेंग याओ के पास फेंक देता है और उसे बताता है कि इस डियान ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक के कुल 72 स्टाइल्स है। आठ स्टाइल्स में वन लेयर होती है और ये स्वॉर्ड टेक्निक फिनिक्स इमोर्टल पर आधारित है, जिसे जब भी कोई इस टेक्निक के आठ स्टाइल को सीख लेता है उसके पास फिनिक्स विंग्स की एक लेयर बन जाती है और इस टेक्निक की 72 लेयर से बने हुए विंग्स की पावर काफी पावरफुल होती है, जिसे कोई हरा नहीं सकता। और जुयांग के पास ये 72 फिनिक्स विंग्ड स्वॉर्ड टेक्निक थी, जिसे मेंग याओ हैरान हुई सोचती है कि हमारे सेक्ट में केवल इस डियान ब्लू विंग्स स्वॉर्ड टेक्निक की केवल आठ स्टाइल है और ये जुयांग इस टेक्निक के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। क्या ये एक फेरी है? जुयांग किंग यू के साथ सेक्ट के अंदर की तरफ जा रहा था। मैं याओ भी तेजी से भागते हुए अपने मास्टर के पास जाती है और तेजी से उन्हें आवाज लगाती है, जिससे उसकी मास्टर रूम से बाहर आ जाती है, जिसका नाम यू बाई था। वो मैं याओ से पूछती है कि तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? मैं याओ कहती है कि हमारे यहाँ एक एंसेस्टर आए हैं। यू बाई कहती है कि तुम बाहरी लोगों को हमारे सेक्ट में लेकर क्यों आई? तो मैं याओ कहती है कि इनकी पावर काफी महान है और ये वाकई एक एंसेस्टर है। यू बाई कहती है कि तुम्हें जरूर कुछ धोखा हुआ है। हमारे एंसेस्टर ने एक बार कहा था कि कोई भी इंसान अच्छा नहीं होता और ये आदमी जरूर एक एंसेस्टर बनने का दिखावा कर रहा होगा और इसकी पावर केवल Qi Refining स्टेज में है। मैं याओ कहती है कि एंसेस्टर जुयांग बिल्कुल एक फेरी की तरह लगते हैं। यू बाई बोलती है कि तुम इस आदमी की शक्ल देखकर मूर्ख मत बनो, ये जरूर एक धोखेबाज इंसान है जो हमारे सेक्ट के बहुमूल्य स्क्रॉल को हासिल करने आया है। और वो काफी गुस्से में अपनी पावर को एक्टिवेट करके जुयांग पर अपनी सोर्ड से अटैक करने जाती है, पर जुयांग अपनी एक फिंगर से ही उसके अटैक को रोक लेता है। यह देखकर यू भाई काफी हैरान होती है। जुयांग उसकी सोर्ड पर अपनी फिंगर से मारता है, जिससे वो सोर्ड बाहर मौजूद एशियन ट्री पर जाकर लगती है और यू भाई काफी दूर हो गई थी। यू भाई जुयांग की पावर देखकर काफी हैरान थी। वो सोचती है कि एक Qi Refining रियल्म के पेटिशनर की पावर इतनी महान कैसे हो सकती है जो मैं भी इसे संभाल नहीं पा रही हूँ। जुयांग उसे कहता है कि तुम्हारी कल्टीवेशन मैनिपुलेशन ने तुम्हारी स्वॉर्ड स्पीड को प्रभावित किया है। यू बाई कहती है कि आप ये कैसे जानते हो? जुयांग अब अपनी पावर से यू बाई को ऊपर उठा लेता है और उसे अपनी पावर से ठीक करने लग जाता है। मैं याओ इससे डर जाती है, पर किंग यू से बताती है कि हमारे एंसेस्टर तुम्हारे मास्टर की मदद कर रहे हैं। जुयांग की पावर से यू बाई को काफी दर्द हो रहा था और उसकी बॉडी से एक तेज एनर्जी निकल रही थी। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.